नमस्ते, नया साल नए संकल्प। स्वस्थ रहने के लिए टहलते हो, व्यायाम कर रहे हो आजकल? हमें खाने से पहले व्यायाम करना चाहिए या खाने के बाद? इस बड़े प्रश्न को लेकर कई विचार है। मैं अपना अनुभव आपसे शेयर करती हूँ। कुछ समय पहले मुझे एक बुजुर्ग महिला ने नसीहत दी थी कि महिलाएँ खाने के बाद काम करें तो सेहत अच्छी बनी रहती है और पुरुषों के लिए इसके विपरीत उन्हें खाने के बाद आराम करना चाहिए। पुरुषों और महिलाओं में आज भी हमारे देश में ऐसा भेदभाव है, ये सोचकर उनसे इस बात को लेकर मैं बहस कर पड़ी। उन्होंने कहा, इसमें भी शास्त्र है। मैंने सहज ही पूछ लिया, बताइए क्या शास्त्र है? प्राचीन समय से मर्द काम कर कर घर आते हैं, फिर खाना खाकर आराम करते हैं और महिलाएँ उन्हें खाना खिलाकर खुद खाने के बाद सारा काम करती आ रही है, तो दोनों स्वस्थ रहते थे। आजकल की औरतें पहले सारा काम निपट जाए फिर खाने के बाद काम नहीं होगा, ये सोच से बीमार पड़ जाती है। मानो या ना मानो, आगे तुम्हारी मर्जी। उनकी उम्र का लिहाज करते हुए मैंने कुछ जवाब नहीं दिया। उनकी बातों पर थोड़ा विचार करने के बाद सोचा, हो सकता है इसी वजह से हमारे डीएनए में कुछ ऐसे program हो। ये सोचकर जब मैंने कुछ दिनों तक ऐसा किया तो वाकई में मुझे काफ़ी अच्छे नतीजे मिले। डॉक्टर एडम कॉलनेस, जो न्यूट्रिशन कंसल्टेंट और सीनियर लेक्चरर है न्यूट्रिशन यूनिवर्सिटी ऑफ सूरे में, उन्होंने किए हुए research में भी ये बात कही गई है कि महिलाएँ अगर खाने के बाद व्यायाम करें और पुरुष खाने से पहले व्यायाम करें तो उनके फैट्स ज़्यादा बर्न होते हैं। इसी research पर आधारित तेरह पुरुषों और सत्रह महिलाओं, कुल तीस लोग जो आम जीवन में ज़्यादा व्यायाम नहीं करते, उन पर किए गए प्रयोग को TV channel program trust me I am a doctor को मैंने देखा तो बुजुर्ग महिला ने कई बात सच साबित हो गई। बड़े बुजुर्गों की बात को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। ये बातें शास्त्रों में बताए कुछ ऐसे नियम हैं जिनका पालन करना आवश्यक है। तो याद रखें, महिलाएँ खाने के बाद काम करें तो सेहत अच्छी बनी रहती है, मोटापा भी नहीं आता। और पुरुषों के लिए इसके बिल्कुल विपरीत, खाने से पहले काम और खाने के बाद आराम करना चाहिए। धन्यवाद।